नमस्कार दोस्तों, हल्टिप्स हिंदी में आपका स्वागत है आज हम इस वीडियो में बताएंगे लसून के दूद के फाइदों के बारे में इसे जानने के लिए एफ वीडियो अंतक देखे और इससे पहले आप हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें और उसका बगल के बेल बटन को दबाना ना बुले तो आप जानेंगे लसून का दूद के फाइदों के बारे में लसून एक ऐसा आउशदिया चीज है जिसे रुशी मुनियों ने इतना फाइदा मन पाया था कि उस जमाने से लेक कर आज तक लगेतार इसका उपयोग होता ही आ रहा है लसून के निरंतर सेवन से पुराने से पुराने बीमारिया जैसे आस्थमा, खांसी, रक्तसंचर, लिवर से संबंदित सब ही बीमारियों का कतम हो जाता है लसून को दूद के साथ गरम करके पीने से इस से लसून का शक्ती 100 गुना ज्यादा हो जाता है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे की लसून को दूद में मिला कर पीने से किनकिन बीमारियां से चुटकारा मिलता है अगर आपको आस्तमा है तो लसुन का दूद आपके लिए अम्रूत का काम करता है इसका निरंतर उप्योग करने से आपको चमतकारी लाब मिलता है हार्ट की समस्या लसुन हमारा रक्त संचार को टीक करता है जिसके कारण हमारे दिल की समस्या कतम हो जाता है लिवर की प्रॉब्लम है तो लसुन का दूद इस्तमाल करने से इसका असर जरूर दिकाएगा इनफर्टिलिटी या नपुम सकता पुर्शो में ये प्रॉब्लम ज्यादातर होता है आपको ये प्रॉब्लम किसी का पास शेर नहीं कर सकते है क्योंकि ये प्रॉब्लम बहुत गंबीर होता है किसी को ये प्रॉब्लम होने से लसुन का दूद रोज रात पीने से वह पुरुष शक्तिमान हो जाता है अब हम इस दूद को बनाने का तरीका जानते हैं एक ग्लास दूद, पांच कच्चा लसुन के केले, एक चमच चीनी सबसे पहले दूद को एक परतन में डाल कर गैस पर गरम करें दूद के गरम होने पर लसुन और चीनी डाल दे लसुन को दूद में तब तक पकाए जब तक दूद आदा हो जाए इसके बाद दूद को धंडा होने रख दे और ग्लास में डाल ले ये दूद यूमन बोडी के लिए गरमी होता है क्योंकि लसुन और दूद दोनों खासी गरम होते है जब आप ये दूद का यूज कर रहे हैं तब आप रोज कम से कम 4-5 लीटर पानी पीना है तला हुआ या ज्यादा मिर्च मसाला का भोजन नहीं करना चाहिए नॉनवेज अंडा का सेवन मत करें शराप और नशेली वस्तूओं से दूर रहे फ्रूट्स फ्रूट का जूस बटर मिल्क तथा कर्ड पीना चाहिए योगा, व्यायाम, वॉकिंग, स्विमिंग, जॉगिंग करना चाहिए रात को दीरे से ना जागिए ये सब करने से आप 100% लसून का दूद से फाइदा पा सकते हैं तो दोस्तों ये थी आज के हमारे एट टॉपिक मानते हैं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेर करें और हमारा चैनल को सब्स्राइब करना ना भूले फिर मिलते हैं नया टॉपिक के साथ तब तक के लिए कुश रहे, स्वस्त रहे, मस्त रहे और आपका खयाल रखे धन्यवार